Hello students, we are going to start repeating part of chapter 4, parts and whole. Now we will discuss about the card puzzle. यहाँ पर देखिए अभी, यहाँ पो card दिये हुए है, E, P, C, D. Look carefully at the picture and get ready to answer for question. चलिए अभी हम देखते हैं यहाँ पर picture, फिर हम देखते हैं कि हमें कि फुन-फुन से answer यहाँ पर देने हैं. First देखें, first condition क्या दिया है? Divide the white area in square A into two equal parts. ठीक है, first condition क्या करना है? कि जो हमें यहाँ पर square A दिया है, इसको two equal parts में divide करना है. ठीक है? चलिए अभी हम इसको divide करते हैं. यह square A हमारे परस में, इसको हम divide करेंगे two equal parts में. Two equal parts में divide करने के लिए क्या करेंगे? हम यहाँ से क्लाइन को draw कर देंगे. यह हमारे two equal parts में यह divide हो गया. ठीक है? यह two equal parts में हो गया, मतलब half half हो गया. यह वाला portion इसका half हो गया. और यह वाला portion भी कितना हो गया? Half half हो गया. यह हमने divide कर देखेंगे. First question हमने solve कर लिया. Then again, अभी second देखते हैं. Divide the white area in square B into three equal parts. अब हमारे पास जो square B दिया हुआ है, उसको हमको three equal parts में divide करना है. चलिए अभी हम इसको करके देखते हैं. यह हमारे पास में क्या है? B वाला square है. अब इसको हम three equal parts में divide करते हैं. तो three equal parts में divide करने के लिए हम क्या करेंगे? एक line यहाज की draw कर देंगे सीधी. और यहाँ पर एक line draw करेंगे. अभी देखें, three equal parts में divide हो गया यह. यह one हो गया, यह two हो गया, और यह three हो गया. वाइट एरिया जो है, वो three equal parts में divide हो गया. अब आगे क्या है question? Question number three. Divide the white area in square C. अब C का देखेंगे, A को हमने कर लिया, B को कर लिया, अब C को देखेंगे, into four equal parts. अब जो C है, इसको four equal parts में divide करना है. Is it a bit difficult? क्या है थोड़ा सा, A की थोड़ा सा difficult होगा. अब हम देखेंगे, इसको हमको कैसे करना है यहाँपर? चलिए हम ट्राइ करते हैं इसको four equal parts में divide करने के लिए. तो इसको हम पहले बढ़ा कर लेते हैं, ताकि हम इसको इसलिए कर सकें. हमको C बढ़ा लेना है, C बढ़ा कमने लिए यहाँपर, आप हमको four equal parts में आपको divide करना है. ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे इसको, यह वाले का half ले लेंगे, इसका half ले लेंगे, और एक square हम draw करेंगे, आप scale pencil से करेंगे तो आप पर जादा परफेक्ट होगा. तो इसको और थोड़ा सा large करना है, ताकि आपको और easy way में बता सकूँ, यह लीजिए, C बढ़ा. इसका half लेंगे, यह half लेंगे, और इसे हम square को draw कर देंगे, यह square को हमने draw किया, ठीक है, अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, इन दोनों, अभी हमने इसका half लिया था, यह वाली side का हमने half लिया था, अब इस वाली side का हम आप इसको line draw कर देते हैं, फिर हमने नीचे वाली line तो यह वान टू थी एन फोट इकपल पार्स में डिवाइड हो गया अब आगे हम देखें क्या करना है दिवाइड दा वाइट एरिया इन स्क्वाइड इंटू सेवें इकपल पार्स अब जो हमको स्क्वाइड दिया है है उसको सेवें इकपर पार्स में डिवाइड करना है यह तो बहुत आज़ियर सेवें do हुआ कर सकते हैं चलिए इसको भी में बड़ा कर लेती हुए अलेज कर लेते हैं है अब भी को हम को से बैट करते हैं नाइन रोका देते हैं वान वान थो फ़ाइप सिस बाइन दूचिए फॉर फाइप सिख अभी नहीं हुआ करते हैं तो पर दिश्टन से डो करेंगे तो पर फेक्ट आएगा और सेम डिस्टेंस पहीं लेना है वान टू थी फोर पाइव इस तरह से आप सब्सक्राइब करेंगे इस तरह से आप सब्सक्राइब करिएगा अब आगे देखते हैं क्या आप करना है अब आगी चेप्टर में गैस एंड चेक विज पार्ट ओफ इस शेप इस को अब यहां पर दिया है उसका कितना पार्ट को अधिया हुआ है फिर आप इसको चेक करते हैं चलिए हम चैक करते हैं इसको पहला हम इसको देख लें फर्स वाले को देखते हैं चेक करने के लिए क्या करेंगे देखिए आपा यहां पर इस कॉर्णर पे और इस कॉर्णर पे सेंटर से लाइन को ड्रॉ किया हुआ है । कर स्वाइन द्राइन को ड्रोव कर देंगे अब कितने पार्स हो गए काउंट करें 1 2 3 4 5 6 7 8 कितने हुए एट टोटल पार्ट को हम खाने लिखते हैं नीचे और इसमें से कलर कितना है ब्लू वण उसको में लिखेंगे बाई टोटल एट पार्ट में से बन पार जो है वो अब आगे देखें हम टेकेंड वाला ट्राइग करते हैं यह देखें आपको यहापर दिया हुआ है रेक्टै तरéisлом कि अच्छ के लेंगे एक लाइन को य्धा याख म करणीगे यह वाले स्क्रा श्क्राइर क्या कर देंगे यह आप recursos लायग शुशन बा Australian फ़ार में तब इस तरह से इतना ही दिस्टेंस का मैं याप लैट्स फिर से मिक में ड्राइवर रहेंगे टूटल कितने पाइट बन गएए, 6, 1, 2, 3, 4, 5, sorry, 1, 2, 3, 4, 5 and 6, 6 पाइट हमारे पाइट में बन गएए, टूटल 6 पाइट होगा कलर कितने में है, 1 में, यह कलर वाला है, उसको हम लिखेंगे 1, उपर कलर है 1, और टूटल पाइट कितने है, 6, तो 1 अपन 6, अब हम आगे देखते हैं, अब इसको भी से तरह से करेंगे हम, देखें, यहां पूरे यहां पर लाइन को ड्रॉख कर लेते हैं, यहां पर लाइन ड्रॉख कर लेते हैं, यहां पर लाइन ड्रॉख कर लेते हैं, यहां पर लाइन ड्रॉख कर लेते हैं, और यहां टोटल कितन मैं तो एपान नाइन अब यहां पर रॉप करते हैं चलिए रैक्टेंगल दिया हुए तो यहां पर इस घ्राइन को ड्रॉप कर लेते हैं पर यह लाइन को शुर्ण कर लिया यह जितने स्क्वेर हैं हम इनके चोटे-चोटे स्क्वार में को डिवाइट कर देंगे यहां भी देखें यह वाला जो है यह तो स्क्वार के से मिलके बना हूँ है यहां से हम एक लाइन को ड्रॉख करेंगे तो टोटल कितने स्क्वेर होगा है मारे पास यहाँ पर वान टू थ्री फोर फाइब और यहाँ पर कितने हैं वान टू थ्री फाइब तरी जा फिप्टेन तो टोटल स्क्वेर होगा है मारे पास में 15 और इसमें कलर कितने में 1 2 3 4 4 में कलर है तो 4 अपॉन 15 अब यह वाला देखते हैं चलिए do you remember this picture look at the small triangle अब यहां पर देखो आपको इस्माल ट्रायंगल देख रहा है जो यह वाली पिक्चर जो आपको दे हुए है यहां पर आपको इस्माल ट्रायंगल देख रहा है यह रड किलर का what part of square is this square का यह कितना part है कौन सा part है how will you find this sound हम कैसे इसको find out करेंगे अब देखें हम इसको यहां पर चलिए पहले हम इसको जो पिक्चर दिया हुआ है इसको हम थोड़ा सा बढ़ा कर देते हैं अब इसको हम complete करते हैं पहले यह वहला आपको line दी हुए है त्राइंगल की इस line को हम complete कर लेते हैं यह यहां पर जाएगी यह भी complete दिये तो इसको मैं आपप конце कर लेंगे यह आगया अभी यह पर उपर line रो है यह तो यहां भी हम नीचे भी क्या करेंगे इस line से हम यह आप एक line को ड्रो करेंगे फिर यहां भी देखो इस तरब यह लाइन ड्रो है तो सारे स्क्वैर्ट को बीच मेंते करदेंगे हैं centuries फिर यहां 9 10 11 12 13 14 15 16 टोटल कितने ट्राइंगल हो गए 16 उसमें से कलर कितने में है वन तो आंसर आएगा बन अप्वन 16 अब कोलर पार्ट कम्प्लीट दीज वन नमबर का देखते हैं आपको यहापर एक सरकल दिया हुआ है यह तो सरकल is divided into two equal parts अभी जो सरकल उंको दिया है यह two equal parts में divided है हाफ में green गर्ला है आप में red कलर है two equal parts में divided out of two अभी यहाँ पर कितने पार्ट से total 2 तो out of two equal parts one part is color blue total two parts में से one part जो है वो ब्लू कलर से कलर किया हुआ है second देखते हैं here the circle is divided into कितने parts में डिवा थिया हुआ है one two three four 4 पार्ट में डिवाइड किया हम 4 लिखडएंगे out of total parts कितने हैं four equal parts और डिवाइड ब्लू कलर किते में two parts में one two तो यहां ले देंगे equal parts two parts are colored blue अब आगे हम दिखते हैं third वाला third में क्या किया है उसको और ज्यादा डिवाइड कर दिया है पहले इसमें हाफ में डिवाइड किया था फिर two lines draw करके उसको four part में डिवाइड कर दिया अब three lines कीचेंगे देखिए three line draw है इसमें यह one line होगे यह two line होगे three three line draw करके हम इसको six इस पार्ट में डिवाइड कर देंगे तो टोटल कितने पार्ट हैं इसमें six color कितने में blue color one two three में इसी तरह से अब इसमें fourth वाले में देखो और four line हमने draw कर दिये circle के अंदर तो टोटल पार्ट कितने होगे इसके eight count करिए four blue दिख रहे है four red तो टोटल पार्ट कितने होगा इसके eight इसमें से color किते में one two three four four पार्ट में color है अब हम आगे देखते हैं इसमें we can say that one upon two two are a.m.s. लाइन ड्रोट में बेदो और हमने टूलाइन ड्रोट में डिबाइद हो गया है कितने पर्स में टीज़ वाँ ओर पर आप बहुंच दो आपको लिए फोर है किम थो फ्र एमने कितना थी लाइन ड्रॉ किया था सी अब को त्री वाले हमने थ्री लाइन डिंडिया की सर्कल में तो टोकितने पार्ट्स में डिवाइड हो गया सीक्स में फिर यह फोर्थ वाला सामने देख किते हैं दिखे आपको कितने نटा किया एंब City City स toss Nina सिंटताइस कितने में कंट्वाइड हो गया एक सुद्फः अब एक ही सरकल था एक की सरकल के हाँ पाड किया फिर nella पाड किया फिर वापन सुद्फ CRC एक ही सरक्र्काल को हमने यूज करके किया है तो यह सारे वन अपॉन टू इस अपॉन टू किसके होगा तुब अब इक्वल कैसे हो गए मैं बता देती हूं आपको वन अपॉन टू लिखे यहां पर इस इक्वल होगा अब देखो हम इसको शॉट फॉर्म में इसको शॉट फॉर्म में अगर हम कनवर्ट कर दे तो तो आ गया बन अपॉन टू इस लिए इंकी विच में इक्वल टू का साइन दिया है ऐसे 2 upon 4 is equal to 3 upon 6 यह भी 1 upon 2 के एक्वल होगा 3 बन जा 3 3 टू जा 6 यह भी 1 upon 2 आ गया इसलिए जित्ते भी पार्ट दिये हैं आपको सब किसके एक्वल होगे 1 upon 2 के चलिए अभी यहां पर कुछ आपको पिक्चर दिख रहा है कटिंग दा हल्वा आपको हल्वे क्याद आ गई होगी है ना चलिए रमेस वाट पीस ओफ हल्वा फॉर्ट चिल्रन अम्मू एन अनू अब जो रमेस था उनके अम्मू एन अनू उनके लिए हल्वा को खरीदा थ ही डिवाइड़ इस एकवल फॉर डैव सबसे पहले पूइच जाती है घर उसको डिवाइट कि सबको देते हैं तो इसने भी क्या करा जो हल्वा आया तो उसको टू इकवल पार्ट में डिवाइट करा हुए हल्वा कितना हो गया हाफ हाफ हो गया यहां भी हाफ पीश हो गय को बदोनों को कितना मिलेगा घोलको को हऊफा पार्ट मिलेगा क्यों यहां लिए देंगे हाफ पाट और इस पीज़ तू बिग वी कांट इट इट देशर फिर उन्हें बोला जो हल्वे का उन्हें हाफ पीस किया था फिर उन्हें बोला यह पीस तो बहुत बढ़ा है इसको आप नहीं खा सकते हैं दिस पीज़ सो ही डिवाइड दा पीस पात में तो यह थू पाट बन गए हले के आप इसको क्या हुआ यहां पार्ट यह पूर्ले का अब यह को क्या करा फिर से तूपीस पार्ट में डिवाइड कर दिया एक पीस को तूप इवाइड कर दिया है अभी देखें आगे हम आप यह एक पीस को किसमें डिवाइड का दिया अब टू पीस में डिवाइड का दिया यह एक पीस था इसको टू पीस में डिवाइड का दिया अब यह वाला जो पीस था इसको भी टू पीस में डिवाइड का दिया तो टोटल कितने पीस होगा हलवा के फॉर पीस हो गए यह ना èg WITH BEST कि एपर कितने कर दो जो हुं लोगए होग्य में कितने मिलेंग तुपीस इस कितने संसे हां इस मेलक्त दो है तुटल हमने थीॉब यूद्ध कितने हैं फूरग मेलेगा कितने वाइन फॉर मतलब एक को टू मिलेगा तो फॉर पार्ट में से तू पार्ट उनको मिलेगा तो तू अपॉण फॉर मेक इट इवन इस्मॉल है फिर उन्होंने बोला उसको और स्मॉल कर दें अब ज्यादा और स्मॉल करेंगे तो यह वाइला पीस है तू पीस कितने में कर दो जाएंगे वाला फिस हो इन फार हो जाएंगा जिया इन फैर्वश मिलेगा इसे फिर ईस को मिलेगा करेंगे दो है हवाफ कमेंगे तो उनमें से आधर आधर को मिलेगा नहीं को से .... होगा कि नाओ हाव मैनी पीस कितने पीसे मिलेंगे नहीं कितने पीसे मिलेंगे उनको फूर कि इस लुट कि बताना है कितने पार्ट मिलेगा तो टोटल पार्ट कितने असर यह देखिया तो टो चैफ मेंगे तो ऐसे फूल तो इस जो पार्ट में अगर पार्ट बताना है हमको कितने पार्ट मिले तो फॉर अपॉन एट तो यहां इको मिलेगा पॉर अपॉन एट इसका अंसर है इसको सिख्स पार्ट किया हुटा तो एक को कितना मिलता अब अम यहां देखते हैं इसको चलिए हम देखें सपोस करिए कि हमारा हलवा है इसको six part में divide कर दिया तो अब एक को कितना मिलेगा उसमें से कितना parts मिलेगा एक को मिलेगा three pieces अगर उनको pieces देना है तो three pieces देंगे part देना है तो three upon six आएगा तो यहां पर question में दे जा है कि how many piece would each have got कितने piece मिलेंगे एक को टोटल भालवे को six part में डिवाइड किया आप दौनों को देना है तो three three pieces वो क्या करेगा रमेज दौनों को दे देगा तो एक को कितना मिलेगा three piece अब यहां आगे देखते हैं अब यहां पर look at the picture write the part of the strip in each green piece write the part of a piece of each color अब देखों पहले यहां पर जंपो इस्ट्रिप देखिए यहां पर total one strip दिया है जो इस्ट्रीप दिया है यहां पर जो pink color की strip दिया है इसे कोई पार्ट नहीं है इसका एक ही पार्ट है तो one लिख देंगे फिर जो cream color में गया है तो यह कितने में इसको जो अमेरी pink color की strip थी इसको two parts में divide कर दिया है तो यहां पर two parts में divide कर दिया मतलब half half हो गया है फिर यह half था हाप को फिर से two parts में divide कर दिया है तो total कितने parts बन गए four parts बन गए तो इसको लिखेंगे one upon four दिया है कितने टोटल कितने strip हैं कितने parts इसके four one two three four तो एक part कितना होगा one upon four और फिर इसको one upon four को फिर से two parts में divide कर दिया है तो one upon four को two parts में divide कर दिया तो टोटल जो यह green color का strip है लास्ट वाला तो टोटल कितने parts में divide हो गया है तो इसका इस part कितना होगा one upon eight इस part होगा इसका one upon eight अब हम यहां पर question देखते हैं कि हमें क्या answer देने हैं यहां पर हाओ मैंनी वन फोर्थ विल देखें अपर दिया है चलिए फिर से बता देती हूं मैं आपको portion दिखा देती हूं यहां पर अभी मैंने आपको बताया था ना यह वाला वान है यह वाला कितना है हमारा half-half है और यह वाला जो four parts में डिवाइड हो गया है यह कितना है बन अपॉन four है और यह वाला eight part में डिवाइड हुआ तो एक part कितना होगा बन अपॉन eight होगा सारे boxes बन अपॉन eight green बाले ब्लू बाले सारे boxes जो वन अपॉन four के होंगे parts और यह जो वाला cream color का दिया है वन अपॉन two है वो ठीक है अब how many one-fourth will make a half कितने one-fourth मिलके हाफ बनाएंगे यह वाला one-fourth है हमारा यह एक one-fourth है यह एक one-fourth है यह दो one-fourth मिलके एक हाफ को बना रहे हैं देखो यह यह हमारे पास कितना है नुकलर का one-fourth है यह two one-fourth मिलके क्या बनाएंगे एक हाफ को बनाएंगे यहाँ पर रज़ाएगा हमारे पास two how many one-upon eight will make one-fourth अब देखो यह वाला हमारे पास हो गया अब दूसरा question है how many one-eight are in half one-upon eight कितने one-upon eight मिलके हाफ को बनाएंगे अब यह नीचे वाले जितने है portion सब इता कॉंट कर लेते one two three four four two वो मिल किया बनाएंगे यहां को बना रहे हैं तो अपने कितने इतनुए एक नपलेट लेंगे 44 एक लेंगे कि अब आगे यह देखते हैं लोक of स्क्राइब बाताना है इसमें पार्ट को कर लेते हैं तो कर लेते हैं कि यहां भी जाएगा यह आपको दिख रहा है जहां पर लाइन आपको दिख रहा है यह आप टॉटल कितने बने हमारे पास में वह टूटल नंबर है 60 इसमें से बलू कोलर कितना है तो तो तू अपउन से सिस्टेन अब ग्रीन कितना है वन ग्रीन किलर वन ही दिख रहा है अब ग्रीन के लिए लोगी हां अप वन अपन लूगा हो गया तू 2 upon 6 और ग्रीन का हो गया 1 upon sorry 1 upon 2 upon 16 और ग्रीन का हो गया 1 upon 16 चलिए अभी हम यहां पर कोपर करते हैं अब नहीं स्टम पढ़ेंगे पॉसल इस टीक्वल और फॉर्म फॉर्मा पार्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् झाल प्राट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्